सर्दी के मौसम में गर्मा गर्म gulgule खाने का मज़ा ही कुछ और है, मज़ा आ जाता है इसे खाकर। आज शाम का हमारा यही खाने का मूड है और कुछ नहीं खाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर आ गई हूँ मैं किचन में, थोड़ी थोड़ी सी धूप आ रही थी, सनसेट होने ही वाला था, तो सोचा चलो पहले धूप खा लेते हैं थोड़ी देर और उसके बाद gulgule बनाकर वो भी खा लेंगे। <laughs> चलिए तो यहाँ पर मैं ले लेती हूँ पैन और इसमें हम गुड़ को मेल्ट करेंगे, क्योंकि सर्दियों का टाइम है इसलिए मैं gud wale gulgule बना रही हूँ। आप चाहें तो चीनी या मिश्री भी ले सकते हैं। जिस कप से आप आटा लेंगे उसी कप के नाप के हिसाब से एक कप पानी लेना है। फ्लेवरिंग के लिए मैंने एक छोटा चम्मच इलायची का डाला है और इसमें एक कप मैंने गुड़ डाला है। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मेरे हिसाब से ये रेशियो जो है इसमें वो बराबर रहता है। गुड़ को हमें हाई फ्लेम पर मेल्ट करना है, यानी कि सिर्फ पिघलाना है, कोई चाशनी नहीं बनानी, कोई तार नहीं बनानी, कुछ नहीं करना है। जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाएगा गैस को हम कर देंगे बंद और इसे हम रख देंगे साइड में। तो चलिए ये देखिए, आप देख सकते हैं गुड़ जो है वो मेल्ट हो गया है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब यहाँ पर मैंने एक बोल ले लिया है जिसमें मैं डाल रही हूँ आटा। तो एक कप मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा ले लिया है। अब इसके बाद में ले लेंगे छलनी और जो हमने गुड़ पिघला कर रखा हुआ था वो हम छान कर ले लेंगे, क्योंकि कई बार गुड़ में इम्प्योरिटीज़ भी होती हैं। तो ये देखिए गुड़ हमने छान लिया है, थोड़ा-थोड़ा करके लेंगे पानी को और इस तरीके से विस्कर से विस्क करते जाएंगे। बाकी का बचा हुआ भी पानी ले लेंगे और उसके बाद इसे घुमाते जाएंगे। ध्यान रखिएगा कि इसमें कुछ गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, एकदम स्मूथ सा ये बैटर बनकर तैयार होना चाहिए। तो बस देखिए इसी तरीके से हम इसे विस्क करते जाएंगे। अगर ये हमें इस तरीके से गाढ़ा लगेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, तो इस पॉइंट पर आप जो नॉर्मल पानी होता है मटके का वो डाल सकते हैं, लेकिन बहुत सारा एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और फिर हम इसका एक स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार करेंगे। बैटर जो है वो बिल्कुल फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए, या मैं ये कहूँ कि जैसे हम पकौड़ों के लिए बैटर बनाते हैं जो हम हाथों से उठा कर तेल में डाल सके, बिल्कुल ऐसा ही बैटर हमें बनाकर तैयार करना है। तो ये देखिए बैटर जो है वो तैयार हो गया है, कंसिस्टेंसी आप देख पा रहे हैं। अब हम इसे ढक देंगे और ढक कर पाँच से दस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, रेस्ट करने देंगे। दस मिनट के बाद बैटर जो है वो सेट हो गया है। एक चौथाई चम्मच हम इसमें बेकिंग सोडा का डालकर बहुत अच्छे से एक ही डायरेक्शन में एक या दो मिनट के लिए इसे घुमा देंगे। उसके बाद यहाँ पर तेल भी हमने गरम करने के लिए रख दिया है। फ्लेम को रखेंगे हम मीडियम पर। थोड़ा-थोड़ा सा बैटर इस तरीके से हाथों से या आप चाहें तो चम्मच से भी तेल में डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम जो gulgule हैं वो बढ़िया तरीके से सेक लेंगे, फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर तक, एक दो मिनट तक हम इन्हें टच भी नहीं करेंगे वरना ये टूटने लग जाएंगे। उसके बाद हम इन्हें इस तरीके से पलटना शुरू करेंगे। जब ये क्रिस्पी हो जाए, गोल्डन सा कलर इनका आ जाए, उसके बाद ही हम इन्हें बाहर निकालेंगे। आप देख सकते हैं कलर इनका किस तरीके से चेंज होता जा रहा है। अभी तो मैं इसे नॉर्मल ग्राउंडनट ऑयल में फ्राई कर रही हूँ। अगर आपको बॉडी में कहीं पर भी पेन है, जैसे कि सर्दियों में हो जाता है हाथ में, पैरों में, तो आप इसे सरसों के तेल में फ्राई कीजिए और उसके बाद खाइए। जो पेन है आपका हाथ पैरों का वो बिल्कुल गायब हो जाएगा। ये है हमारी दादी का नुस्खा। <laughs> तो देखिए gulgule बनकर तैयार है। मैं कर रही हूँ इसे इंजॉय। आप भी बनाकर इसे ज़रूर से खाइएगा और बताइएगा रेसिपी आपको कैसी लगी। जल्दी मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।